हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल इन्फो Govt Jobs पर। दोस्तों यहाँ पर मंहगाई भत्ता DA DR में वृद्धि को लेकर न्यू ऑफिशियली AICP की रिपोर्ट है वो आ चुकी है। ये दोस्तों रिपोर्ट है, ये यहाँ पर आपकी 30 दिसंबर को यहाँ पर जारी हो चुकी है, जो कि नवंबर महीने की रिपोर्ट है। इसी तरह दोस्तों यहाँ पर दिसंबर महीने की जो रिपोर्ट है वो यहाँ पर 31 जनवरी को जारी होगी। तो अब दोस्तों यहाँ पर जो रिपोर्ट आई है उसके अनुसार DA है वो आपका 50% Confirm हो गया है और अभी एक महीने की रिपोर्ट आना बाकी है। तो क्या 51% DA हो जाएगा क्या, हम कैलकुलेशन के साथ बात करेंगे पूरी। और जनवरी 2024 से सैलरी में ज़बरदस्त बढ़ोतरी आपकी होने वाली है, क्योंकि इसके साथ ही जैसे ही DA 50% क्रॉस होगा तो आपके अलाउंसेस भी बढ़ने वाले हैं। इसको लेकर हमने पहले से दो वीडियो बनाए हुए हैं जो कि आप ज़रूर देखें, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में हम दे देंगे। एक तो यहाँ पर ये केंद्र सरकार के जो कर्मचारी हैं या फिर राज्य सरकार के जो कर्मचारी हैं उनके 50% DA होने के बाद में कौन से कौन से अलाउंसेस में कितना कितना बढ़ोतरी होगी वो यहाँ पर हमने बताया है। और एक दूसरा यहाँ पर जो आपका है 50% DA होने के बाद में आपका बेसिक प्लस DA वो मर्ज होगा या फिर नहीं, आठवां वेतन आएगा या फिर नहीं इसके ऊपर। तो अब दोस्तों जो रिपोर्ट आई है वो लेबर ब्यूरो की तरफ से जो आंकड़े जारी किए गए हैं उसके अंदर CPIW की जो नवंबर 2023 की रिपोर्ट है उसमें एक सौ उनचालीस पॉइंट one, one three nine point one की यहाँ पर जो है वो रिपोर्ट आई है। और अब यहाँ पर अगर हम देखें इसको कैलकुलेशन करके तो जो पिछले महीने की जो आंकड़े थे वो 138.4 थे, जिसमें 49% मंहगाई भत्ता आपका बन रहा था। अब यहाँ पर नवंबर के आ चुके हैं 139.1, तो अब आपका जो है वो DA बन रहा है कैलकुलेशन के हिसाब से 49.68। तो अब दोस्तों यहाँ पर ये है कि अभी आपकी एक महीने की रिपोर्ट आना बाकी है। तो अगर हम देखें दिसंबर में अगर आपका सेम रहता है, इतना ही रिपोर्ट रहता है, जैसे कि इसमें आपकी इससे पहले दो महीने में लगातार गिरावट हुई थी और ज़्यादा गिरावट नहीं होती, एक पॉइंट दो पॉइंट तक तीन पॉइंट तक यहाँ पर जाती है। तो अगर यहाँ पर ये सेम भी रहता है एक सौ उनचालीस वन थर्टी नाइन पॉइंट वन भी रहता है, अगर इसमें कोई कमी नहीं होती है ना बढ़ोतरी होती है, तो भी आपका DA है वो 50.31 हो जाएगा, यानी कि 50% आपका है वो DA अगर सेम रिपोर्ट रहती है तो भी हो जाएगा। अगर बात करें अगर आपकी कमी हो जाती है तो दोस्तों जो कमी होगी, आप, आप मानो कि आपका बढ़ोतरी होने के कितने चांसेस हैं, पहले कमी की हम बात करें तो यानी कि 135.7 यानी कि 3 पॉइंट आपकी 4 अंकों की बड़ी गिरावट दर्ज की जाती है तो भी आपका जो है वो DA है वो 50% रहेगा, यानी कि 50 से नीचे बहुत ही कम चांसेस हैं जाने के। बाकी ऑफिशियली अनाउंसमेंट तो जब यहाँ पर तीन छः महीने की रिपोर्ट यानी कि 31 जनवरी को जो रिपोर्ट आएगी उसके बाद में आपका ऑफिशियली अनाउंसमेंट होगा। और फरवरी माह में इस बार यहाँ पर क्योंकि इलेक्शन है तो फरवरी माह में आपका DA है वो अनाउंस हो सकता है, अदरवाइज यहाँ पर मार्च और अप्रैल महीने में है वो DA अनाउंस होता है। तो अगर बात करें बढ़ने के कि आपका एक महीने की रिपोर्ट बची है तो क्या पचास इक्यावन परसेंट हो सकता है क्या, तो दोस्तों इक्यावन परसेंट होने के लिए आपका 7.5 अंकों की बहुत बड़ी छलांग है वो लगाता है एक महीने में, तो आपका जो डीए है वो इक्यावन परसेंट होता है, जो कि ना के बराबर चांसेस है, नामुमकिन ही आप समझ सकते हो, क्योंकि इतनी बड़ी जो छलांग है वो कभी नहीं लगी है। तो आपका जो डीए है वो पचास परसेंट कन्फर्म हो चुका है। अगर आपका रिपोर्ट सेम भी रहता है या फिर तीन पॉइंट चार अंकों तक की गिरावट भी होती है तो भी आपका जो डीए है वो आपका पचास परसेंट क्रॉस हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर ज़रूर ये वीडियो देखनी चाहिए, तो आप बिल्कुल मान सकते हो। बाकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट है वो आपका जल्द ही हो जाएगा फरवरी माह में, तो जैसे ही होगा तभी हम अपडेट देंगे और जनवरी की जो रिपोर्ट आएगी तभी आपको रिपीट रिपोर्ट देंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। कोई भी डाउट हो नीचे कमेंट करें।